हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आज आपने देखा भी होगा कि सारे बैंक आज बंद थे। क्या कारण था कि कह सकते हैं कि आज जो सारे छोटे-छोटे बड़े सभी बड़े बैंक आज कह सकते हैं कि बंद थे, कोई भी कार्य नहीं हुआ है। ये हड़ताल होने का क्या कारण था? अक्सर उनका कह सकते हैं कि ये मकसद जो संगठन है कह सकते हैं जो बैंक को पूरा डील करती है, जो हड़ताल होता है या इतने दिन बैंक बंद रहेगी, वो उसके बारे में हम बात करेंगे कि उनकी क्या ऐसी मांग है या सरकार ने ऐसा क्या कदम उठा दिया कि जिससे ये हड़ताल कह सकते हैं कि बहुत बड़ी होने वाली है और लगभग अब जो बैंक है वो लगभग पूरे हफ्ते कह सकते हैं कि बंद रहेंगे। इससे क्या सिर्फ बैंक के ही ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है या सरकार के ऊपर पड़ेगा? पूरी पूरी तरह से कह सकते हैं कि जो हम लोग जनता है, कह सकते हैं गरीब जनता, इनके ऊपर सबसे बड़ा ये इफेक्ट पड़ेगा। तो क्या वो जो बैंक संगठन है या जो बैंक कर्मचारी है वो क्या मांग कर रहे हैं और क्या वो सरकार के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि सरकार ऐसा कुछ गलत करने वाली है? और जो हम लोग आम जनता के जो पैसे, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक, एक सौ सत्ताईस लाख करोड़ रुपए जो आम जनता के बैंकों में जमा है उसका जिम्मेदार कौन होगा? अगर जो बैंकों का विलय हो रहा है वो क्या होगा, वो किसके पास जाएगा, क्या सरकार ले लेगी या कह सकते हैं कि जो जिसका है कह सकते हैं आम जनता को मिलेगा? इसके बारे में हम पूरा जानकारी देंगे। और कहाँ पे उन्होंने कई ऐसे पंद्रह पॉइंट लगभग मांग की हैं कि सरकार को उस पर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले आपको भी देना चाहिए कि क्या आपका पैसा सुरक्षित है या नहीं, और जिन बैंकों का विलय हो रहा वो पैसा क्या किया जाएगा। और जो एनपीए वाला जो पैसा है उसके बारे में बात करेंगे कि इतने लाख करोड़ रुपए एनपीए बढ़ चुका है, तो इससे क्या किसको घाटा हो रहा है, क्या सरकार को हो रहा है या बैंक को हो रहा है, या जिनका पैसा, पैसा किसका है, सिर्फ गरीब और कह सकते हैं कि ये जो हम लोग होते हैं छोटे गरीब वाले जो व्यापारी होते हैं, इनका पैसा, बड़े लोगों का किसी का कोई पैसा नहीं है। तो इसके बारे में हम पूरी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ पे देखिए आप लिखा भी है कि क्या आपका पैसा बैंकों में सुरक्षित है या नहीं। ये सबसे पहले आपको भी सोचना होगा, भाई आपके पास दस लाख बीस लाख ऐसे होंगे कि नहीं होंगे, दस हज़ार बीस हज़ार जो भी होगा, क्या आपका पैसा सुरक्षित है कि नहीं? जब आपको ज़रूरत होगी तो बैंक दे रहा है या नहीं दे रहा, वो मनमानी कर रहा है, जबकि पैसा आप ही का है। तो आज तो पूरे भारत में कह सकते हैं कि बैंक हड़ताल के कारण से सारे बैंक बंद थे। तो ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ी कह सकते हैं हड़ताल थी। और इसमें दो संगठनों ने जो बैंक के कह सकते हैं कि पूरा होता है ना कि कवर करते हैं या उसको संभालते हैं, तो ये दो संगठन है। मैं संगठन का एक बार नाम आपको बता देना चाहता हूँ। पहला संगठन था all India bank employed association और दूसरा था bank employed federation of India. इन दोनों ने कह सकते हैं मिलके बैंक को कह सकते हैं जो कर्मचारी होते हैं चाहे छोटे से लेके बड़े सभी को कह सकते हैं हड़ताल, हड़ताल के लिए बुलाया था। और सभी ये कह सकते हैं कि आज मैंने भी देखा है कह सकते हैं कि कई जगह पे छोटे से बड़े बैंक भी सभी बंद थे। आज पूरी शहर में कह सकते हैं कि कोई भी बैंक नहीं खुला था। तो इससे किसको प्रॉब्लम हो रही है? गरीब जनता को ही तो प्रॉब्लम हुई, बड़े लोगों को कहाँ प्रॉब्लम होती है? वो तो अपना कह सकते हैं कि होता है कि ये सब डिजिटल कर लिए है या वो फ़ोन करने मैनेजर साहब पैसा भेज दीजिएगा, ये ये काम करना होगा। हर प्रकार से लोग सिर्फ जो प्रॉब्लम होती है वो किसको होती है, सिर्फ जो ग्राउंड लेवल के लोग होते हैं या जो जनता होती है उनको प्रॉब्लम होती है। तो चलिए हम बात करते हैं ये जो संगठन है वो क्या मांग कर रहे हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। मैं थोड़ा सा जो वाइट पेज लेना चाहता हूँ जिससे आपको लिखने में कोई दिक्कत ना हो। देखिए यहाँ पे तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या इनकी मांग है, जो संगठन है, क्यों कह सकते हैं कि सरकार के ऊपर ये आरोप लगा रहे हैं, क्या सही है, ये आप भी समझिएगा और ध्यान से समझिएगा। अगर आपको ये जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप इस वीडियो को नीचे कह सकते हैं कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे लोगों को पता चले कि क्या सरकार सही कर रही है बैंकों का विलय करके। एक तरह से सही है, लेकिन आपको जो मैं पॉइंट बताने जा रहा हूँ ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो पहला पॉइंट इनका ये है, कह सकते हैं कि बैंकों को जो हड़ताल करने का इन्होंने कहा कि जो आम नागरिक के एक लाख सत्ताईस करोड़ रुपये, एक सौ या ऐसा करिए कि 127 लाख करोड़ रुपए जो बैंकों में आम नागरिकों के जमा है, उसका कह सकते हैं कि मालिक कौन होगा या उसकी सुरक्षा कौन करेगा। अगर जिन बैंकों का मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये हड़ताल होने का एक और सबसे बड़ा कारण है, तो सरकार 10 छोटे बैंकों को मिला के या विलय करके उसके स्थान पर चार बड़े बैंकों को बनाना चाहती है। तो ये जो 10 बैंक हैं उसे चार बैंक बनेगा, तो 10 में कर्मचारी होंगे, उसमें काम करने वाले चाहे वो महिला हो या पुरुष हो सभी लोग होंगे, या उस कह सकते हैं इससे और उसमें पैसा भी तो होगा, उसी पैसे के बारे में लेके मामला हो रहा है। और ये कह सकते हैं कि इस समय भारत में अगर पूछा जाए तो आपसे कितने गवर्नमेंट बैंक है, तो इस समय सरकारी बैंकों की संख्या सिर्फ बारह रह गई है। ये विलय होने के बाद बात किया जा रहा है। मैं बात करूं तो वित्त मंत्री ने ये अनाउंस किया है, कह सकते हैं कि अगस्त के महीने में, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगस्त के महीने में उन्होंने अनाउंस किया है कि ऐसा होगा और हो भी चुका है, और कह सकते हैं कि जल्दी कार्रवाई हो जाएगी और सभी चीज़ें ये लागू हो जाएंगी। तो सबसे पहला मैं पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ कि इन्होंने ये कहा है कि जो संगठन है उनकी मांग ये है कि जो आम नागरिक के एक सौ सत्ताईस लाख करोड़ रुपए बैंक में जमा है इन बैंकों में, उसका कह सकते हैं कि वो सुरक्षा या कह सकते हैं कि सुरक्षा कौन करेगा, क्योंकि अगर ये बैंकों का विलय होता है तो इनके पैसे के हेर फेर सरकार के पास ही रहता है, तो सरकार किसी को अपने कब्जे में ले सकती है और जिससे जो आम नागरिक हैं, कह सकते हैं जो घोटाला हो रहा है, जैसे अभी हाल ही में कह सकते हैं पी एम सी बैंक का हुआ है, पी एन बी का हुआ, हर बैंकों में हो रहा है, तो इससे किसका या आम जनता का ही पैसा है जो सरकार अपने कब्जे में ले रही है, या बड़े बड़े जो बिजनेसमैन है वो पैसा लेके भाग जा रहे हैं। तो पहला होगा, पहला पॉइंट ये है कि एक सौ सत्ताईस लाख करोड़ रुपए जो बैंक में जमा है उसका कह सकते हैं कि जिम्मेदारी कौन लेगा अगर ये बैंक बंद हो जाते हैं। दूसरे पॉइंट के बारे में बात करते हैं, दूसरा ये है कि जो एन पी ए बढ़ के N P A non performing asset होता है, जो कह सकते हैं कि आप समझ सकते हैं कि जो बड़े बिजनेसमैन होते हैं पैसा लेके चले जाते हैं और कह सकते हैं कि पैसा जब उनको देना होता है, कर्ज लिए होते हैं, पैसा चुकाते नहीं समय से, वही जब धीरे धीरे बढ़ने लगता है उसी को एन पी ए कहा जाता है। तो ये इस समय अगर बात किया जाए कि भारत में कितना हो चुका है बढ़ के, तो पंद्रह लाख, समझिएगा पंद्रह लाख करोड़ रुपये एन पी ए हो चुका है। ये भी कह सकते हैं कि बैंकों का या कह सकते हैं कि जो संगठन उनकी मांग है, इसमें किसकी गलती वो दे रहे हैं, वो गलती ये इनकी दे रहे हैं कि वो नेताओं की भी गलती दे रहे हैं, क्योंकि जो बड़ा जो कह सकते हैं लोन पास होता है वो एक नेताओं के माध्यम से ही पास होता है। जैसे होता है आप अगर मतलब कि एजुकेशन लोन लेने जा रहे हैं या कृषि का लोन लेने जाते हैं तो आपके जितना ज़मीन होता है या आपके जो कोई होता है ना कि सपोर्ट या भैया कि आप किसी का गवाह लाइए, तो इसी तरह से जब बड़े व्यापारी या बिजनेसमैन जब कोई लोन लेने जाते हैं तो किसी न किसी के नेता से कंटेक्ट होकर ही जाते हैं कि भैया देखिए ये हमारे विधायक जी है, हमारे ये सांसद है, ऐसा चीज़ समझ सकते हैं, आप जानते भी होंगे। तो ऐसा अगर लोन लेते हैं तो सबसे पहले किसकी गलती है, वो नेता या उस विधायक की गलती है जो उनको लोन दिलाता है कि ये आदमी सही नहीं है, ये जमा नहीं कर पाएगा, इसलिए वो लोन नहीं दिए। इसलिए बैंक मांग कर रहे हैं कि इसमें सबसे बड़ा कह सकते हैं कि जो जो एनपीए बढ़ने का कारण है, ये कह सकते हैं कि नेताओं का ही, जो बड़े बड़े नेता का हाथ होता है एनपीए बढ़ने का, क्योंकि उनको पता होता है जो बिजनेसमैन होता है वो नेता के माध्यम से लेता है, तो उसको पता होता है कि अगर हम नहीं दे पाएंगे तो ये तो नेताजी हैं, संभाल लेंगे, क्या कर लेंगे, ऐसा कुछ तो कर सकते नहीं। तो ये सबसे बड़ी उन्होंने कहा कि इसमें सबसे पहले उन नेताओं के ऊपर भी कार्रवाई की जानी चाहिए कि जिसके माध्यम से ये पैसा उनको बड़े जो होते हैं ना कि कह सकते हैं कि बड़े बड़े जो निवेशक होते हैं या कह सकते हैं कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं उनके पैसा पास होता है। तो इसलिए ये बात आपको समझ में आ रही होगी। तीसरे पॉइंट के बारे में बात करते हैं। तीसरा पॉइंट ये कहा गया कि अगर एनपीए से मान लीजिए पैसा वापस आता है, जो लोग एनपीए में पैसा लिए हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि तीसरा पॉइंट ये है कि अगर एनपीए में जो पंद्रह लाख करोड़ रुपए है, अगर वो पैसा वापस आता है तो और जो बैंक विलय हो जा रहे हैं उसके बाद किसका होगा पैसा? ये तो सिर्फ सरकार का हो जाएगा नहीं हो जाएगा बताइए। अगर दस बैंक मिला के विलय करके इससे सिर्फ चार बैंक बनाए जा रहे हैं तो दस बैंकों का तो पैसा है कि नहीं एनपीए में, समझिएगा। तो दस बैंकों का है, तो जब वो पैसा जो कह सकते हैं बड़े बड़े बिजनेसमैन अगर पैसा वापस करते मान लीजिए भविष्य में, अभी तो कोई चांसेस नहीं है नीरव मोदी या विजय माल्या ऐसा कोई नहीं लग रहा है कि पैसा वापस कर, लेकिन मान लीजिए अगर भविष्य में पैसा वापस भी करते हैं तो ये पैसा किसके हाथ में जाएगा? सिर्फ कह सकते हैं गवर्नमेंट के हाथ में जाएगा। तो इससे गवर्नमेंट को फायदा होगा, ना कि बैंकों के। और जब बैंकों को आप कह सकते हैं कि अगर पैसा बैंक को नहीं मिलेगा तो वो अपने ग्राहक को नहीं देगा, जिसका पैसा कह सकते हैं कि पैसा डूब चुका है या किसी तरह से बैंक कह रहे हैं कि हमारा कह सकते हैं कि आपका पैसा नहीं मिल पाएगा। तो इसीलिए ये जो संगठन है ये आज हड़ताल पूरे भारत में लगाई थी। और आगे बात करते हैं और चीज़ों के बारे में पॉइंट में, तो आप इसको कह सकते हैं कि एक बार दिमाग में नोट करिए, कह सकते हैं इसको समझिए कि क्या ये मामला सही है या कह सकते हैं कि ये हड़ताल जो हो रही थी ये सही है या कितना आप कह सकते हैं कि कारगर है या गलत है। इसके बाद बात करते हैं कि ये इनका जो चौथा पॉइंट है, इन्होंने ये कहा कि जो छोटे बैंक होते हैं वो छोटे छोटे लोन देते हैं कि अगर किसी बैंक की मालिक अपने ही खुल कह सकते हैं मूल राशि पचास लाख है तो किसी को पचास लाख तो दे नहीं सकते या एक करोड़ नहीं दे सकते लोन, किसी को देंगे तो दस लाख देंगे, पाँच लाख देंगे, एक लाख दो लाख देंगे। लेकिन एक बड़ा बैंक अगर मान लीजिए उसकी कह सकते हैं कि मूल राशि कह सकते हैं या पचास लाख रुपए है तो कितना लोन देगा, दो लाख दो करोड़ देगा किसी को, किसी को एक करोड़ देगा। तो अगर ये समझ सकते हो, वही इन्होंने कहा कि अगर छोटा बैंक होगा तो छोटा कह सकते हैं कि जोखिम होगा और बड़ा बैंक रहेगा तो जो बड़ा जोखिम जो होगा वो बड़ा होगा, क्योंकि वो बड़े बड़े लोन देगा। और कोई भी व्यक्ति अगर उनमें से कोई लेके भाग गया विदेश में, जैसे विजय माल्या, नीरव मोदी या मेहुल चौकसी, ऐसे में से कोई भी एक भी बन गया कह सकते हैं तो वो पूरे बैंक को डुबा देगा। इसलिए उन्होंने कहा कि ये जो सरकार का फैसला है बैंकों का बिल है, ये कह सकते हैं कि सही नहीं है, क्योंकि छोटे छोटे बैंक होते हैं वो कह सकते हैं कि किसी को पढ़ना है एजुकेशनल लोन लिया या कह सकते हैं कि कृषि के लिए लिया या किसी के शादी भाई अपना सिस्टर या कह सकते हैं अपने लड़के के लिए शादी के लिए लिया था, तो बहुत ये नहीं कि पाँच करोड़ रुपया ले लेगा भाई हमारे यहाँ शादी पड़ा है हमको पाँच करोड़ चाहिए, नहीं लेगा वो, बहुत लेगा तो दो लाख तीन लाख लेगा, जितना वो चुका पाएगा उतना ही ले। लेकिन एक जो बड़ा बिजनेसमैन होता है वो सोचता है अगर हम दो करोड़ लेंगे, भले उसकी की कह सकते हैं कि चुकाने की कीमत नहीं होती या हैसियत नहीं होती है, लेकिन वो अपने से कह सकते हैं कि दस गुना हमेशा लोन अधिक लेना चाहता है, क्योंकि उसको पता है थोड़ा थोड़ा ही चुकाना है, बाद में हम लोग भाग जाएंगे या देना ही नहीं रहेगा या आएगी सरकार दूसरी तो हम कह सकते हैं कि उसको कर्ज माफ़ी भी करा लेंगे। तो ये सबसे बड़ी समस्याएं हो जाती हैं।
आगे बात करते हैं और चीज़ों के बारे में। तो ये वही पांचवा पॉइंट हमने बताया कि कृषि और शिक्षा का जो लोन होता है वो सबसे कम है और सबसे अधिक जो लोन है वो कह सकते हैं कि जो बिजनेसमैन हो सबसे अधिक लोन ले रखे हैं। तो बिजनेसमैन कौन है? वही जो कह सकते हैं कि पार्टी चलाते हैं या सरकार को बदलते हैं। इस कह सकते हैं इस समय में वो चलाएंगे, फिर अगले बार दूसरा चलाएंगे या सरकार को चेंज करने का काम सबसे बड़ा कह सकते हैं कि बिजनेसमैनों का ही काम होता है। क्योंकि आपको पता होगा कि जो चुनावी ब्रांड बांड चलता है, आपने नाम सुना होगा, चुनावी बांड जो बिकता है कह सकते हैं, तो ये समझ सकते हैं कि उसमें किसका हाथ होता है, जो पैसा को पार्टियों को जिताने के लिए या पैसा को पार्टियों को चुनाव लड़ने के लिए कौन देता है, ये बिजनेसमैन ही तो लोग देते हैं। तो इसीलिए कह सकते हैं इसमें कहा गया है कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं उनको सबसे ज़्यादा लोन कह सकते हैं कि सरकार ही दिलाती है। आगे बात करते हैं और चीज़ों के बारे में। आगे बात किया जा रहा है कि अगर जो बैंक कह सकते हैं कि कर्ज देता है बड़े बड़े बिजनेसमैन का, अगर मान लीजिए सरकार उसको माफ़ करती है तो इसको इससे किसको घाटा होता है या किसको फ़ायदा होता है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो इससे कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं बैंकों को ही घाटा होता है। जैसे मान लीजिए एक बिजनेसमैन है जो पचास करोड़ रुपया कह सकते हैं कि लोन लेता है, पचास करोड़ रुपया ले लोन लेता है। अब वो सरकार से मांग करता है कि हमारा भाई बहुत ज़्यादा है, हम नहीं चुका पा रहे हैं, आप इसको तीस करोड़ कर दीजिए। तो तीस करोड़ रुपये वो जमा करता है, लेकिन बीस करोड़ किसको घाटा हो? सरकार ये नहीं है कि पचास करोड़ बैंक को दे देती है, ऐसा नहीं होता। वो कह सकते हैं कि अब ये बीस करोड़ रुपया किसका था, बैंक का था, बैंक का भी नहीं है, ये किसका, आम जनता या हम लोग गरीब आदमी का ही तो है। तो इस तरह से किसको फायदा हो रहा है। अब ये बीस करोड़ रुपया कहाँ से बैंक लाएगी, ये बैंक कहाँ से लाएगी? हम लोग का जो पैसा निकालते हैं दस हज़ार रुपया निकालें तो उसमें से कहेगी पाँच सौ रुपया आपका कट गया, ट्रांजेक्शन का कट गया। दो हज़ार किसी को भेजना है तो पाँच सौ रुपया या पैसे का कह सकते हैं कि सौ रुपया कट गया। तो ऐसा ही तो बैंक कह सकते हैं कि लूटती है। या एक किसी का बैंक अकाउंट ही खाली हो गया, आपने एक लाख रुपया रखा था, पता चले बिहान चेक करने गए या निकालने गए, आपके अकाउंट से पैसा ही नहीं है, आप चिल्लाते रहे, वो कहेंगे आ वो जा, उनको पता है कि आपकी आपकी गलती नहीं है, हमारी गलती है या हमारे कारण से हुआ है, लेकिन वो कहेंगे आपने आया था किसी को निकलवा दिया होगा या किसी को पहले भेज दिया होता, जबकि ऐसा नहीं होता। तो इसी तरह से बैंक भी इसीलिए धोखाधड़ी की जो संख्या है, कह सकते हैं कि संख्या या लूटपाट की जो संख्या अभी मैं कह सकता हूँ कि मेरे आसपास में ये कह सकते हैं लगभग पचास लाख का एक बैंक पे लूट हो गया। तो यही सब कह सकते हैं कि जनता कह सकते हैं संतुष्ट नहीं है, इसकी वजह से बैंकों की जो समस्याएं हैं या कह सकते हैं कि जो सरकार का रवैया, इसे लोगों को कह सकते हैं कि असंतोष का माहौल बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं कहें कि और कुछ के बारे में बैंक का संगठन का कहना है कि जो बैंकों का विलय हो रहा है, ये विलय न करके बैंकों को मजबूती प्रदान की जाए, या जो कह सकते हैं कि जो बैंक में मैं कह सकते हैं कि समस्या आ रही है उसको दूर किया जाए और न कि बैंकों को विलय करके छोटा। क्योंकि आपको पता होगा कि अगर आप बैंक में जाते होंगे, जैसे नज़दीक में कोई एटीएम होता है या और नज़दीक में दस एटीएम लगे रहते हैं, तो इसमें नहीं पैसा चलो भैया उसमें निकालें। लेकिन अगर मान लीजिए पूरे शहर में सिर्फ पूरे आपके जो एरिया है उसमें सिर्फ एक ही एटीएम हो, तो आप समझ सकते हैं कि कितना भीड़ लग जाएगा। अभी आपने देखा भी होगा कि नोटबंदी के समय में हज़ारों एटीएम थे, लेकिन क्या हुआ, हर जगह कह सकते हैं दो दो सौ चार चार सौ लोग कह सकते हैं लाइन में लगे थे, जबकि इतना व्यवस्था होने के बाद भी कह सकते हैं कि ऐसी समस्याएं थी। तो जहाँ पे ये, जहाँ अभी दस बैंक है वहाँ पे एक बैंक रहेगा तो बताइए कितनी समस्याएं और कितने लोगों का, क्योंकि बैंक का जो टाइम होता है बताइए कितना होता है, दस बजे से लेके चार बजे तक होता है। तो बताइए आप समझिए कि दस बजे तो कोई बैठता ही नहीं ऑफिस में, और चार बजे कह सकते हैं कि शटर बंद हो जाता है। तो बताइए अभी भी इतना कह सकते हैं बैंक होने के बाद भी लोगों की समस्याएं नहीं समाधान हो पा रही हैं। तो जहाँ पे बैंक कम हो जाएगा वहाँ पे क्या आपकी समस्या समाधान हो पाएगा? आप जरूर कह सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा। आगे बात करते हैं कि बैंकों का संगठन का ये मांग है या उनका ये कहना है कि क्या अगर बैंकों का विलय करने से आपकी अर्थव्यवस्था या कह सकते हैं कि एनपीए कम हो जाएगा तो ये आप कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इससे कोई भी कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था सुधार नहीं होगा। जैसा कि भारत सरकार या कह सकते हैं कि इस समय केंद्र सरकार अपनी टारगेट रखी है, कह सकते हैं कि फाइव ट्रिलियन की कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था बनाने के लिए, तो क्या ये सही है? जब तक कि बैंक साथ नहीं देंगे सरकार का तब तक आप फाइव ट्रिलियन, एक ट्रिलियन, दो ट्रिलियन, हज़ार ट्रिलियन बना लीजिए टारगेट, तब तक पूरा नहीं होगा, क्योंकि बैंकों के ही माध्यम से सारा जो कार्य होता है, क्योंकि वही तो बैंक में पैसा जमा कराएंगे, क्योंकि ये जो जनता का पैसा जमा है, अगर जनता को पता होगा कि हमारा पैसा सही जगह जमा है तभी वो सुरक्षित है, वरना कह सकते हैं कि वो बैंक कह सकते हैं जो होते हैं ना कि जनता होती है वो पैसा अपने पास अपने घर में या ज़मीन के अंदर गाड़ के रख लेगी, लेकिन बैंकों में जमा नहीं करेगी, क्योंकि इतिहास में ऐसा हो भी चुका है कि जब कह सकते हैं कि किसी सरकार या किसी बैंक के ऊपर कह सकते हैं इस तरह से भरोसा नहीं रहता है तो जनता कह सकते हैं अपना पैसा वहाँ नहीं जमा करके अपने पास रखती है या अपने कह सकते होता ना कि घर में गोदाम बना के रख लेती है, ऐसा कर सकती है। आगे बात करते हैं कि इनका एक भी आरोप है कि अगर कह सकते हैं कि बैंक इतना डूब रहा है तो आपने कह सकते हैं कि सरकार ने क्यों आरबीआई के माध्यम से, आरबीआई ने आपको पता होगा कि आरबीआई ने कह सकते हैं केंद्र सरकार को 1.76 लाख करोड़ रुपया दिया है। आप समझ सकते हैं ये बहुत बड़ी राशि होती है, 1.76 लाख करोड़ रुपए कह सकते हैं कि आरबीआई जो कह सकते हैं कि बैंकों का बैंक है इसने में केंद्र सरकार को दिया है। तो ये क्यों कह सकते हैं कि केंद्र सरकार अपने पास रखी है, जबकि वे कह सकते हैं कि इससे बैंकों की आर्थिक स्थिति सुधारी जा सकती है, और जबकि आरबीआई के पास कोई इस तरह से कह सकते हैं ये पैसा किसका है, ये छोटे छोटे बैंकों का है, और कह सकते हैं कि छोटे छोटे बैंक कहाँ से लाते हैं, ये जनता का पैसा ही तो है। तो इस तरह से सरकार कह सकते हैं one point seven six lakh crore रुपए क्या कर रही है, सिर्फ अपने पास रख रही है, अपनी ही समस्या है कि उसे वो बैंकों का कहना यह है कि केंद्र सरकार को सिर्फ अपनी समस्या दिख रही है, ना कि जनता की समस्या और ना ही कह सकते हैं कि बैंकों की समस्या या कर्मचारियों की समस्याएं दिख रही हैं। आगे इन्होंने ये कहा कि अगर उनकी मांग ये है, ये जो कि मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, ये सब पॉइंट है, आप कह सकते हैं कि जाके चाहे न्यूज़ पे देख लीजिए, किसी भी पेपर में डेली न्यूज़ में आ रहा है। आज कह सकते हैं कि आज का जो पेपर था बैंक के बारे में बहुत ही कह सकते हैं डिटेल दिया था, वहाँ से मैंने पॉइंट निकाला है। और इन्होंने कहा कि अगर ऐसा होता है कि दस बैंक के जगह पे चार बैंक बड़े बनाए जाएंगे तो क्या होगा कि दस बैंक में मान लीजिए एक हज़ार मान लीजिए कर्मचारी, मैं छोटा एग्जाम्पल ले रहा हूँ, एक हज़ार कर्मचारी का काम कर रहे हैं, तो क्या चार, चार बैंक में एक हज़ार कर्मचारी काम करेंगे? नहीं, क्योंकि छटनी जरूर होने वाली, भले सरकार अभी नहीं करे, क्योंकि इस समय कह सकते हैं कि कई राज्यों में विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, उपचुनाव हो रहे हैं, तो इससे सरकार को पता है कि अगर ऐसी समस्या आएंगी तो लोगों के अंदर या जो जनता है कह सकते हैं जो कर्मचारी उनके अंदर गुस्सा रहेगा, वो इस तरह से करने धरना प्रदर्शन करेंगे, ऐसा चीज़ करेंगे तो इससे इफेक्ट पड़ेगा, इसलिए अभी भी नहीं करेगी। लेकिन आपको पता होगा कि जब कोई भी चीज़ बंद होता है या कह सकते हैं कि जो, जो बड़ा आकार होता है उसका जब छोटा किया जाता है तो वहाँ पर जरूर समस्या आएंगी। कहा यह जा रहा है कि ये जो कर्मचारी कह सकते हैं कि ज़्यादा हो रहे हैं उसको किसी दूसरे डिपार्टमेंट में या कह सकते हैं कि होता ना कि व्यवस्था कर दिया जाएगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, ये आपको पता होगा। तो इससे क्या होगा कि बेरोजगारी की समस्या बढ़ेगी। तो ये चीज़ हमके बारे में बात आपको बात कर रहे थे। और एक चीज़ और लास्ट पॉइंट अब बात करेंगे, लास्ट पॉइंट ये बात करेंगे कि इतना बैंक होने के बाद भी आज कह सकते हैं कि जो ऐसे ऐसे क्षेत्र हैं या ऐसे ऐसे राज्य के अभी भी कह सकते हैं ग्रामीण क्षेत्र जहाँ पे बैंकों का कोई पहुँच नहीं है, जबकि आपको पता होगा कि पूरे भारत में डिजिटल इंडिया चल रहा है, इतना कह सकते हैं कि केंद्र सरकार के सहयोग के माध्यम से भी अभी तक उस लेवल पर या वहाँ तक ये कह सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों तक बैंक का पहुँच नहीं हो पाया। तो आप बताइए कि अगर ये बैंकों का विलय हो जाता है तो क्या और कह सकते हैं कि और लोग कह सकते हैं बैंक बैंक के पास जाएंगे या कह सकते हैं कि जो ग्राउंड लेवल पे काम हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, आप इस वीडियो के नीचे जरूर बताइएगा। तो अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, अगर आपने कह सकते हैं कि इस बारे में समझ में आया होगा कि बैंकों का विलय से क्या फ़ायदा होगा या क्या नुकसान, आप दोनों पक्ष को जरूर लिखिएगा कि बैंकों का क्या विलय से क्या फ़ायदा होगा या कहते हैं कि विलय से क्या घाटा होगा, क्या किसको फ़ायदा होगा या किसको फ़ायदा नहीं होगा, ये आप जरूर बताइएगा। तो अगर ये वीडियो आपको पूरा समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह से मैं जो भी कह सकते हैं कि देश पे, अपने देश में चल रहा समस्याएं या कह सकते हैं विदेशों में जो समस्याएं चल रही है इंटरनेशनल लेवल पे, मैं उसके बारे में डेली आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूँ। तो इसी प्रकार से अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे लोगों को पता चले कि क्या आपका एक लाख कह सकते हैं कि एक सौ आप क्या आपका एक सौ सत्ताईस लाख करोड़ रुपया क्या सुरक्षित है या नहीं, इसके बारे में ज़रूर आप विचार विमर्श करिए। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।